जेडीएस नेता एच डी कुमारस्वामी बुधवार को karnatak के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। कुमारस्वामी का शपथ ग्रहण समारोह 2019 लोकसभा चुनाव के लिए विपक्ष की मोर्चेबंदी की तरह देखा जा रहा है। विपक्ष के कई बड़े नेता इसमें शामिल हो सकते हैं। इस दौरान कुछ ऐसा नजारा भी देखने को मिल सकता है जो कि ऐतिहासिक होगा। उत्तर प्रदेश की राजनीति के दो दिग्गज अखिलेश यादव और mayavati पहली बार एक मंच पर दिख सकते हैं। उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम अखिलेश और mayavati ने अभी तक कुमारस्वामी के शपथ ग्रहण में शामिल होने की पुष्टि की है। यानी साफ है कि दोनों नेता मंच साझा करेंगे। यह पहली बार होगा जब अखिलेश mayavati किसी सार्वजनिक कार्यक्रम में साथ होंगे। आपको बता दें कि गोरखपुर उपचुनाव के दौरान दोनों पार्टियों ने गठबंधन कर सभी को चौंका दिया था और अब यहां दोनों का एक साथ आना 2019 लोकसभा चुनाव के लिए दोस्ती की बातों को बल देता है। गोरखपुर फूलपुर उपचुनाव में बीजेपी को पटखनी देने के बाद अखिलेश यादव ने खुले तौर पर mayavati की तारीफ की थी। नतीजों के बाद अखिलेश खुद उनसे मिलने भी गए थे। वहीं mayavati ने भी कहा था कि सपा बसपा की ये दोस्ती 2019 के चुनाव में भी देखने को मिल सकती है। हालांकि बीजेपी नेता राकेश त्रिपाठी का कहना है कि दोनों पार्टियां karnatak में साथ नहीं थीं। इसके अलावा कैराना नूरपुर उपचुनाव में भी दोनों पार्टी एक साथ नहीं है। ऐसे में अभी इनकी दोस्ती को लेकर ही काफी कंफ्यूजन है। उन्होंने कहा कि दोनों पार्टियों के साथ आने से बीजेपी का अभियान नहीं थमेगा। 2019 में बीजेपी यूपी में पहले से भी अच्छा प्रदर्शन करेगी। आपको बता दें कि कुमारस्वामी के शपथ ग्रहण समारोह में विपक्षी पार्टियों के कई नेता शामिल होंगे। कुमारस्वामी ने खुद सभी को न्योता दिया है। सोमवार को वे नई दिल्ली में राहुल गांधी और सोनिया गांधी को भी न्योता देने पहुंचे थे। 23 मई को होने वाले कुमारस्वामी के शपथ ग्रहण समारोह में समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव, राजद के तेजस्वी यादव, कमल हासन, डीएमके के एम के स्टालिन, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, यूपीए चेयरपर्सन सोनिया गांधी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, आंध्र प्रदेश के CM Chandrababu Naidu, Telangana CM Chandrashekar Rao, Baspa supremo Mayawati शामिल हो सकते हैं।